जय हिंद मेरे अपने सभी SSGD 2021 के कंडिडेट आपको हम रोज रोज ये कुछ न कुछ एक्स्ट्रा बात इसलिए बताते हैं कि यूट्यूपर आपको कोई मुर्क नहीं बनाए यो कोई चुतिया नहीं बनाए और आप ड़केतों से बचे रहें आज हम आपको बताने वाला है कुछ एक्स्ट्रा बात उसी परकार का की टोटल वगेंसी कितना है अब टोटल वेकंशी बताने वाला बात क्या है लेकिन हम इसमें यह आपको बताएंगे कि वो condition क्या है जब OBC वाले candidate जेनरल में qualify कर जाते हैं एस्टी वाले candidate जेनरल में qualify कर जाते हैं लेकिन EWS में qualify इस बार नहीं करेंगे क्योंकि 2018 में अभी अगर आपको कुछ समझ में नहीं आ रहा है तो दो मिनट तक देखिए सब समझ में आ जाएगा 2018 में था कि EWS नहीं था समझे की ने तो जेनरल वालों को कुछ लाव नहीं मिलता था अन्रिजर्ड कर्टोगरी को कोई लाव नहीं मिलता था लेकिन इस बार मिलेगा क्या मिलेगा वह अभी आपको किलियर करेंगे और कुछ जो इस परकार का चोटा माटा बात है हम लोग डेली करते रहेंगे आपसे और इस्टडी तो जोर्री है ही लेकिन साथ में यह इतना जोर्री है कि इसके बिना आप लास्ट में समझ नहीं पाएंगे कि आपका मेरिट कैसे बनेगा ठीक है इसलिए पड़ाही के साथ यह भी जोर्री है जो कि हम देरे-देरे कर रहे हैं तो आईए आपको समझाते हैं हम सुरू से कि इस बार जो टोटल वेकेंसी है वो 25,271 वेकेंसी है आप जानते हैं जिसमें भी बढ़ने का पूरा संभावना है वेकेंसी ब अगर नहीं पता आप अन्रिजर्ब के टोगरी मतलब जेनरल के टोगरी जो है उसमें जो मेल मेल कंडिडेट में जो सीट है जेनरल का वो है 9524 ठीक है 9524 EWS का जो सीट है वो है 2212 OBC का लगवग 4973 और हैस्टी का 2356 एस्टी का 3369 यह मेल में हो गया सरु ठीक फिमेल में उस प्रकार से देख सकते हैं उतना बोलेंगे तो फिर वीडियो लंबा होगा तो मेल में टोटल कितना हो गया सीट आपका 2424 और फिमेल में आप देख लिए फिमेल में आपका सीट हो गया 2847 दोनों जोड़ने पर आपका पूर जाएगा 25271 यह कुछ बिसेस बा परी जो जेनरल कर्टोगरी सुकते हैं उनके लिए पहले कोई प्रावधान नहीं था कब 2018 में ठीक है लेकिन इस बार जो है उनके लिए प्रावधावधावधावधावधावधावधावधावधावधावधावधावधावधावधावधावधावधावधावधावधावधावधावधावधावधावधावधावधावधावधावधावधावधावधावधावधावधावधावधावधावधावधा Windows 95 वह पता चलेगा हैं तो वह सकता है आपिसे हैं और जनेरल में कAudy कर गए है तो वह प्रकmile यादा लगता है आपको और ज्यादा फिरा रहे WOW में समक्तिu कर दो देशा श्रेंदा च्राफा से समझेगा त Nissan पर समझे का कौन YouTube पर सब तो यहां कोर्स बचना आया हुए समझे उधारण अगर OBC का कटप सत्तर है उधारण मौन रहा है OBC का कटप फैनल कटप सत्तर गया है आपके डिष्टी के रिया से आपके श्ट्रिय उट से आपके केटोगरी इसे ठीक है मेल या फीमेल जो भी हो अगर आपके उधर से सत्तर गया है वो भी सी का और जन्रल का गया है बहत्तर ठीक है यह जन्रल से यू और का और आपका नमबर एसर। सब्सक्राइब करें लेकिन यह पूरा पूरा संभावना है कि अगर यहां पे 100 सीट था और यहां पे सब्सक्राइब करने का मतलब है कि आप अराम से क्वाइली फाई कि या बहुत ही मिधावी छात्र है इसलिए आप ग्षाइब की अगर आप अगर आप इसके प्रिफ्रेंस को क Swami करके कि जो पोःज परिफ्रास आप दिये हैं जितना नंबर में ये चंगरल में गया है उतना नंबर में आपको जंटल चक्डज सकता है आप संप चाइसब टीक है और सी आई सब में जनेरल मतलब यू और कर्टोगरी से कटप चले गया 76 और आपका है आप और चले गया है 75 ठीक है तो आप यू और में को कभी क्वाइली नहीं करवाएगा बात को समझेगा हम क्या बोल रहे हैं बहुत गहराई से बोल रहे हैं जो इस्टुडेंट समझदार होंगे वो मेरे बात को फिर से घुमा करके सुनेंगे और समझेंगे हम जो समझा रहे हैं हम गुद लगता है यह सब चीज मीटा दें उसके बाद आपको समझाए लेकिन फि ऐसा स्टुडेंट जो आज तक कुछ पढ़ा ही नहीं है उसके लिए किलास हम सुरू किये और उसको सब बात समझ में आ रहा है ठीक है तो छोड़िए उतना लंबा आपको नहीं घुसांग ऐसे समझे अब आप सर यहां से समझे हम फिर से आपको समझा रहे हैं देखिए आ आप माली अब सब्सक का मधारान देंगा सिस्टिजनरल इव्स अब लेकिन आप पहले समझे कि आप एक ओबी कंडिडेट हैं और आपके श्टेट से आपके जनरल डिस्टिक या बॉडर्डस टिया नक्सल डिस्टिक रिया से सतर गया है फाइनल काटाव 70 और आपके वहां मातर 100 सीट है समझेगा बात को लेकिन आप जो कंडिडेट है आपको नंबर था 75 अब मरताव कितना नंबर था इतर नंबर आपका आ रहा था मैंक्सिमिंग नंबर लेकिन आपके वह सेलेक्शन हो रहा है सतर नंबर में तो आप तो खुछ हो कि मेरा 75 नमर सही बात है खुस होना भी चाहिए तो इस condition में लग हुआ कि student का मतलब जो qualify हो जाता है वो general में आकर के qualify हो जाता है क्योंकि general में इसलिए qualify हो जाता है क्योंकि general का final cut-up गया है 70 समझेगा general का final cut-up गया है 70 और आपका है 75 तो आपको भी क्वाइलिफाय कर लेगा जन्रल में ही मतलब आप इस एक सो वाले सीट में नहीं है आप इस देड़ सो वाले सीट में आगए अच्छा बात हो गया आप मेरिट वाले स्टूडेंट है आपको मौका में मिलगा जन्रल के साथ फाइट करने का तो आप यहां हुआ है 2015 जब हम लोग का बाली था उसी समय सब चीज में मंतन कर रहे हैं सदारन है क्या समझ यह अब एक टार्मेंड कंडिशन क्या है आप तो क्वाइलिफाय कर गए जन्रल में लेकिन कब आपको जन्रल में मिलेगा सीट कब यह समझना पड़ेगा आपको यहां देड़ स है आपका फएस्ट प्रेफ्रेंस से ऐसब ठीक है और से आईएस अपका फाइनल कटफ जा रहा है चीज तरें समझेगा आम जो बोलना चाहरे हैं से आइसक का फैनल कटफ जा रहा है चीज तर और आपका नंबर है पच्छेटर तो आप जनेरल डिस्टीप सर्छी तो आप को इना कब कर सकते हैं कि क्या समझे इसलिए क्वाइले लिए इस यसे सेपक्षाइब कर सकते तो कि जंदल सब्सक्राइब को सबस्क깁तर याने के कारण आपको पिर से हमनों काटोगरी में बूशन हाज एक तो इसका मेर अब देखिए पिछले कहीं देखा गया था कि एसी का कट अब एसटी से बहुत एक्स्ट्रा था तो ऐसा होता है किसा कभ होता है जब सीट अधिक कम होता है आपके हैश्टि के रिया में तब अब समझाते हैं यहाँ ये घृडव्डेव और जनरल क्या भी से संतर है फिमेल कंडिडेट वालों के लिए भी सेम कंडिशन अपलाए होगा लेकिन आप तत्काल समझी हम क्या बोलना चाहरे हैं अगर अगर यू आर कंडिडेट का कहीं से कटप जाता है सत्तर ठीक है तो हंडेड पर्शन गारेंटी है कि एड़ाब्लू से कटप जाएगा 68 या 69 या कुछ भी हो सकता है यही मतलब इसका कंडिशन यही है कि वहाँ इड़ाब्लू से कितने वह सारे स्टुडेंट अपलाई करते हैं माल यह कोई स्टेट है ठीक है वहाँ यू आर में मतलब जनरल कर्टोगरी में सीट है 100 और इड़ाब्लू एस में सीट द लेकिन लड़का यहां से 15 ही अपलाई किया इड़ाब्लू एस कर्टोगरी से तब तो काफी कटव कम रहेगा जनरल वालों से तो यह हम कहने बात करें हम हम यहीं बोल रहते हैं कि 2018 में जनरल कंडिडेट को छिपने के लिए कोई जगा नहीं था लेकिन अब क्या है दूजा 70 नंबर है और वो EWS लगा करके अपलाई किए है डिए और उनके कटोगरी से उनके कटोगरी से कटप जितना भी जाये लेकिन अगर EWS के टोगरी से कटप आ जाता है उनके आसपास 70 के आसपास तो EWS में वह क्वालिफाय कर जाएंगे मतलब काने मतलब अपना यह समझें ऐ जैसे और वी-ओवी-सी के पास या एस्टी या एसी के पास अप्सान था ना पहले कि भाए वो अपना कैटोगरी छोड़कि जंदल में घुस सकते हैं सब कोई घुस सकता है समझें ये डवू एस भी घुस सकता है लेकिन मैंन बात है कि अगर अगर इजो ईड़ू एस देख तो बताएए सुरक्चित हुआ न जजनरल वाला जो सीठ है इसमें विची वाला कोई हक नहीं है अब आप समझ लिए कि जनरल वाले का हक में ये पूरा है और ये पूरा है लेकिन ये तभी है जब वो साटिप्ड लगाएगा अभी साटिप्ड कोई काम नहीं है मेडीकल पर इसा नहीं है कि अभी का डेट रहना ची मेडिकल के समय काने मतलब की बहुत पुराणा नहीं रहना ची तीन साल तक में रहना ची इसका भेलो मिलता है लेकिन पिजी कर अपलाइगे जिए का देरे-देरे बनाये तो इसमें बहुत मन्थन है जितना हम लोग चलेगे उतना विश्यस बात है ततकाल आप फिर से एक बार समझ लिए साब सुतरा में कि कोई सब्सक्राइब कर सकते हैं यहां गलती यही था पिछले बार कि यह नहीं था इस बार अच्छा बात यह कि यहीं यहीं कि जंदल कंडिडेट जो यहीं कि लगाएंगे यहीं कि अप्लाइक किये हैं उनको लाब मिलेगा अगर वह जंदल का कटप अगर चले गया है 75 कहीं से ठीक है तो यह होगा आपका मनलिए गर 73 या 72 नंबर था तो आपके इस बार आपको बचने का एक उपाय दे दिया है EWS समझें तो यहीं सब विसेस बात है और जैसे होगा कुछ-कुछ बात हम किलियर करतेंगे अगर इसमें भी कुछ प्रशन रहा गया हो तो टेलिग्राम ग्रूप जो है और इंडिया से जीडी गूरूप के नाम से है उसमे सर्च कीजिएगा यूट्यूब पर इसमें हम सिर्फ आपको दो मिनिट के वीडियो में सब कुछ बताने का प्रियास करते हैं क्या फैसलिटी है क्या होता है परमोसन वगेरा यह हम कल से ही शुरू किये है ठीक है एक्छा वात आईएगा नहीं तो कोई बात नहीं और देख जहिन